तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप लोगों को पता है नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा फेज वन और फेज टू दोनों ही असमंजस की स्थिति में बना हुआ है। अभी सक्षमता परीक्षा फेज वन की ना कोई काउंसलिंग की डेट आई है, ना ही सक्षमता परीक्षा फेज टू का कोई डेट फिक्स होकर अनाउंस हुआ है, जिसके चलते लगातार नियोजित शिक्षक का आक्रोश बढ़ता जा रहा है। यहाँ पर आप लोग सबसे पहले समझिएगा, सक्षमता परीक्षा पास शिक्षकों को मिले लाभ संघ कहीं ना कहीं कुछ इस प्रकार से गुहार लगाई जा रही है बिहार सरकार से। सक्षमता परीक्षा फेज वन और फेज टू की काउंसलिंग एक साथ होगा तो उनको डायरेक्ट राज्यकर्मी पद पर नियुक्त किया जाए। यहाँ पर बताया गया है, संघ के प्रदेश अध्यक्ष मार्कंडेय पाठक एवं प्रवक्ता अश्विनी पांडे ने कहा कि शिक्षकों ने सरकार के तमाम तरह के प्रावधानों का पालन करते हुए सक्षमता परीक्षा दी और उत्तीर्ण भी हुए। अब उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा देने में आनाकानी नहीं होना चाहिए, बल्कि उन्हें परीक्षाफल प्रकाशन की तिथि से राज्यकर्मी का दर्जा देते हुए सारे लाभ उस अनुरूप दिए जाने चाहिए। दूर दराज के क्षेत्रों में पदस्थापित शिक्षकों ने इसीलिए भी सक्षमता परीक्षा दिया। इसके अलावा भी कई मांगें की गई। बिहार सरकार कहीं ना कहीं आश्वासन भी अब देता हुआ नजर आ रहा है कि जो भी दिक्कतें थी उन सभी को सॉल्व करते हुए जल्द से जल्द उन सभी नियोजित शिक्षकों को स्थानांतरित भी किया जाएगा। इसके अलावा टीआरई थ्री की भी परीक्षा का शेड्यूल भी जैसा कि आप लोगों को पता है कहीं ना कहीं अनाउंस हो चुका है। इन सभी से जुड़ी कोई भी नई इन्फॉर्मेशन आएगी तो डेफिनेटली इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।